हाई गाइस, मेरा नाम है जतिन अग्रवाल, आप जुड़ चुके हैं The BullofDalalStreet channel के साथ। एंड मुझे एक इंटरेस्टिंग चीज दिख रही है Bajaj Finance के share में, तो मैंने कहा आप लोगों से डिस्कस कर ली जाए, साथ साथ Bajaj Finserv का share भी डिस्कस कर लेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको डिस्क्लेमर दे दूं, डिस्क्लोजर दे दूं, Bajaj Finance remains one of our larger holdings in the portfolio. लगभग सभी क्लाइंट्स को बाइंग कराते हैं, चाहे वो finance हो चाहे फिनसर्व हो, depending upon the market situation उस समय। तो एक ना एक share हमारे क्लाइंट के पास हमेशा रहता है। मेरे पास पर्सनली Bajaj Finance की अच्छी खासी होल्डिंग है अपने portfolio के हिसाब से। So you know I am holding on to that, I am not selling. But एक बहुत ही क्रूशियल चीज़ इसके अंदर हुई है जो मेरे ख्याल से you know discuss करनी बनती है यहाँ पे। एंड अगर आप ट्रेडर हैं स्पेसिफिकली तो आपको नज़र में रखनी चाहिए। तो हम देख सकते हैं यहाँ पे हमारी 200 EMA मार्क्ड है, ये जो, जो ब्लैक लाइन आपको मूविंग एवरेज की दिख रही है 200 EMA है। मेरी ट्रेंड लाइंस नॉर्मली मार्क्ड रहती हैं जो you know मैं फॉलो कर रहा होता हूँ अपने डिसिप्लिन के हिसाब से यहाँ पे या अपने सिस्टम के हिसाब से। तो कहीं ना कहीं एक क्रूशियल सपोर्ट लेवल, ये जो ट्रेंड लाइन थी ना, ये बड़े अच्छे से सपोर्ट की तरह एक्ट कर रही थी, पहले रेजिस्टेंस फिर सपोर्ट की तरह। ये ब्रेकडाउन हुई और इसके नीचे एक बार को चला गया ये चार्ट। यहाँ पे, यहाँ पे हमने देखा 200 डे की जो EMA है उसको तोड़ दिया इसने। और अभी तो खैर एक देखो हैमर काइंड ऑफ फॉर्मेशन है इसके अंदर, बट you know अगर ये यहाँ से नीचे जाता है तो आपको थोड़ा केयरफुल रहना ज़रूरी है। ये जो इसने गैप अप सा दिया था, you know जब अर्निंग्स बहुत अच्छी आई थी, Bajaj Finserv, Bajaj Finance ने बेसिकली पूरी मार्केट खींच दी थी ऊपर आपकी, तो कहीं ना कहीं वो मतलब लगभग वहां तक रीटेस्टिंग कर दी है। तो ये आपको दिखा रहा है कि मार्केट की ब्रेथ कितनी खराब है और इसकी हम बहुत बार चर्चा यहाँ पे कर चुके हैं। टेलीग्राम में, में तो बहुत ही ज़्यादा मैं कहूँगा इन डेप्थ डिस्कशन हुआ है इन चीज़ों के ऊपर। तो कहीं ना कहीं आपको ध्यान रखना है, संभल के रहना है, ज़बरदस्ती यहाँ पे बाइंग वगैरह मत करते रहना। मेरी रिकमेंडेशन ये है कि थोड़े जब लेवल्स ठीक होने लगे तो बाइंग करना, बट येस अगर यहाँ पे कहीं सपोर्ट पे बेस फॉर्मेशन वगैरह होती है तो आप देख सकते हैं। 200 EMA के नीचे मैं पर्टिकुलरली इंटरेस्टेड नहीं रहता बाइंग के लिए। I always like to you know buy at better levels, या मैं कहूँगा कि जो टेक्निकली ज़्यादा अच्छे लेवल्स दिखते हैं उनके ऊपर, because यहाँ से नहीं पता कि इसमें डाउन टर्न कितना हो। अब having said this, Bajaj Finance का चार्ट थोड़ा ज़्यादा खराब है, Bajaj Finserv का चार्ट थोड़ा बेटर है, थोड़ा क्या मैं कहूँगा काफ़ी बेटर है। तो Bajaj Finserv में अगर आप देखोगे you know ये भी अपना झटके मार रहा है बार बार, सपोर्ट पे सपोर्ट पे सपोर्ट पे बाउंस होए जा रहा है, बट ये टूट नहीं रहा है और 200 EMA इसकी बहुत नीचे है। तो Bajaj Finserv में रिसेंटली स्टॉक स्प्लिट हुआ था, आप देख सकते हो, इसीलिए कहीं ना कहीं इसका जो मूवमेंट थी, इसके जो चार्ट में दम था वो थोड़ा ज़्यादा लग रहा है हमें। बट पर्टिकुलरली अगर मैं दोनों कंपनीज को वैसे देखूं, fundamentally very sound, you know it might give a good opportunity to accumulate. अब मैं वीडियो बना रहा हूँ 21 तारीख को, 22 तारीख को आपको ये वीडियो दिखेगी, तो हाई चांसेस है रिकवरी भी दिखा दें यहाँ पे, बट कुछ कह नहीं सकते, कुछ कंफर्मेशन नहीं है। तो अगर रिकवरी नहीं आती तो at least you should know कि हाँ ये एक ऐसा लेवल है जहाँ पे आपको नज़र रखनी है।
अगर आप बहुत ही शॉर्ट टर्म के लिए मार्केट के अंदर है तो आप इसमें से एग्जिट भी ले सकते हैं। Again guys, videos are made for educational purpose, but analysis analysis और उसके बेस पे अगर कोई डिसीजन हमें दिख रहा है तो आप अपनी समझ से उसको एग्जीक्यूट फिर कर सकते हैं। ये एक ऐसी लाइन है जिसके नीचे मैं इस share को नहीं देखना चाहता पर्टिकुलरली, बट ये एक बार को अब जाता हुआ मुझे लग रहा है इसके नीचे, एंड ये जब तक इस, इस लाइन के ऊपर आ जाए तो, तो बहुत ही अच्छी बात है। इसका मैं अगर कलर बदल के आपको थोड़ा बेटर दिखा दूं तो एक बार मैं इसका कलर पिंकिश सा हल्का कर देता हूं तो बड़ा क्लियर दिखेगा स्क्रीन पे। तो अगर ये लाइन के ऊपर ये कहीं से आ जाता है तो you know I will be very very happy, but अभी मुझे नहीं लग रहा है एकदम से कि you know इसके अंदर मोमेंटम उस हिसाब से बनेगा या कुछ होगा। Again keep it on your radar, keep it on your watch list, but, uh, you know मैं काफ़ी डिसअपॉइंटेड हूँ जिस तरीके से Bajaj Finance में सेल ऑफ आया, because बैंकिंग अच्छा कर रहा है, बैंकिंग में you know I am continuously buying, but Bajaj Finance is a very heavy position in my portfolio. तो ये जब बड़ी पोजीशंस टूटती हैं तो थोड़ा ज़्यादा दुख होता है, नो डाउट, एंड इनको थोड़ा मैनेज करना भी ट्रिकी हो जाता है portfolio के साइज के हिसाब से। सो, यहाँ पे लेवल्स मैं वॉच कर रहा हूँ। I particularly you know won't be selling in a hurry. Bajaj Finance एक ऐसा share है जिसको मैं पूरा मौका देना चाहूंगा रिकवरी का। हमने देखा है कि कितना वेल रन you know ये कंपनी है और कितना ढंग से इसके फाइनेंसेस मैनेज्ड हैं खुद के, तो ये कहीं ना कहीं मैं थोड़ा देखना चाहूंगा। बट येस, अगर मुझे कहीं पे भी लगता है कि दिक्कत ज़्यादा बढ़ रही है तो कंसिडरिंग कि you know I have been holding it for a few years, तो पता नहीं कहाँ से एवरेज आ रही होगी और कितनी एवरेज होगी, मैं उतना घबराऊंगा नहीं इसे बेचने में, बट मुझे लगता नहीं है कि वो नौबत यहाँ पे आनी चाहिए। अब यस, वैल्यूएशन वाइज अगर आप देखो कि Bajaj Finance हमेशा से महंगा रहा है, but it continuously delivers on numbers as well, तो that is something that I do not mind. तो थोड़ा प्रीमियम अगर आप पे कर रहे हो मार्केट में, उसमें कोई बुराई नहीं है, स्पेशली अगर Bajaj Finance उस चीज़ को मेंटेन कर पा रहा है अपनी बिजनेस की परफॉर्मेंस में, तो स्टॉक परफॉर्मेंस कहीं ना कहीं फॉलो करती है इस केस में। अपार्ट फ्रॉम दिस अगर मुझे कुछ और लगेगा तो फिर मैं आप लोगों से जरूर डिस्कस करूंगा। Bajaj Finserv का चार्ट इज मच बेटर, दो सौ ई एम ए बहुत नीचे है, सपोर्ट पे खड़ा है, इसने सपोर्ट को ब्रेक किया है, इसको हम देखेंगे कि क्या रहता है इसका। ये कुछ लोग यहाँ पे कह सकते हैं कि जतिन you know आप सपोर्ट को नीचे यहाँ पे भी कर सकते हो, जी बिल्कुल कर सकते हैं, बट, uh, मेरे ख्याल से ये लाइन मेरी एक्यूरेट सी ही है, तो हम इसको यहीं पे रखेंगे अभी के लिए। एंड, uh, ये एक बार को सपोर्ट ब्रेक हुआ है, वार्निंग सी दे रहा है कुछ, बट कंफर्मेशन कहीं से भी नहीं है कि ब्रेकडाउन है। एंड, uh, आप बस इसको नज़र में रखो, आगे आने वाले दिनों में देखेंगे क्या होता है, एंड then उसके हिसाब से आप कॉल ले सकते हैं। But yes, this chart is a bit weaker than Bajaj Finserv, and Bajaj Finserv you know अगर मैं कंपेयर करूं दोनों को तो I think, uh, आप हैरान हो जाओगे कि कितनी, uh, परफॉर्मेंस में डिफरेंस रहा है इन दोनों का। तो कहो तो चलो कंपेयर कर भी लेते हैं। मैं यहाँ पे सिंपली बजाज का दूसरा share सर्च कर रहा हूँ।
तो रिसेंट अगर आप देखोगे कुछ टाइम से तो अंडर परफॉर्मेंस है Bajaj Finance में बहुत ज़्यादा, बट जैसे ही हम पीछे चले जाते हैं तो फिर आप देखते हो Bajaj Finance है सिवियरली आउट परफॉर्म्ड। तो ये सब इनका चलता रहता है। बट यस यू नो अगर हम पिछले एक साल या उस हिसाब से देखें तो बहुत अंडर परफॉर्म हुआ है Bajaj Finance as compare to the Finserv वाला जो share है। फिनसर्व में इनके इंश्योरेंस के बिजनेसेस आते हैं, जनरल इंश्योरेंस, लाइफ इंश्योरेंस, अगर किसी को नहीं पता। So that's the difference. And Bajaj Finserv is also the holding company for Bajaj Finance. तो ये होगा गाइज आज की वीडियो आप लोगों की। आपकी नज़र रहनी चाहिए share पे। ये तो Bajaj Finance is getting compared with Bajaj Finance, so makes no sense, तो इसलिए ये आपको गोल्डन लाइन दिख रही है, मैं इसको भी हटा दूंगा। But that would be it for this video. Thank you so much for watching. नज़र रखना, इन्फॉर्म डिसीजन लेना, जबरदस्ती हबड़ तबड़ सी मत करना। दैट्स इट, बाय बाय, जय हिंद।